Bigg Boss 18 के घर के अंदर नॉमिनेशन टास्क खत्म हो चुका है और नॉमिनेशन टास्क के दौरान चाहत पांडे और विवियन डिसेना के बीच में एक बार फिर बड़ी लड़ाई हुई, जहां पर चाहत पांडे ने विवियन डिसेना पर आरोप लगाया कि विवियन डिसेना जो हैं वो एक नंबर के बदतमीज हैं, काफी ज्यादा उनमें एटीट्यूड है, एरोगेंस है और उन्हें बात करने की कोई तमीज नहीं, उनके माँ-बाप ने उन्हें कुछ भी सिखाया नहीं। ये बात जो है वो बोलती हैं। इसके बाद विवियन डिसेना भी चाहत पांडे पर पलटकर वार करते हैं और कहते हैं कि मैं अपनी तमीज तब तक नहीं भूलता जब तक सामने वाला अपनी तमीज नहीं भूलता। ये बात जो है वो कहते हैं। अब इन सब में ईशा सिंह जो हैं विवियन डिसेना का साथ देती हैं और विवियन डिसेना का साथ देते हुए चाहत पांडे को नॉमिनेट करते हुए नजर आती हैं और चाहत पांडे की गंदी एक ऐसी सच्चाई बताते हुए नजर आती हैं जिसकी वजह से यहां पर सभी घर वालों के होश उड़ जाते हैं और सभी घर वाले यहां ईशा सिंह की तारीफ करते हुए नजर आते हैं कि ईशा सिंह बहुत ही अच्छी ऑब्जर्वर है और उन्होंने सही ऑब्जर्व किया है चाहत पांडे के बारे में। अब ऐसा कौन सी सच्चाई बताई है चाहत पांडे ने, यही बात आप सभी दर्शकों को बताएंगे दोस्तों हम आज के इस खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। Bigg Boss 18 के घर के अंदर जो नॉमिनेशन टास्क हुआ था, उस नॉमिनेशन टास्क के दौरान चाहत पांडे ने भी यहां चाहत पांडे को ईशा सिंह ने भी नॉमिनेट किया और ईशा ने कहा कि ये किसी भी आ, मतलब ये अपना खूबसूरत चेहरे को आड़ में रखकर षड्यंत्र रचती हैं और वो षड्यंत्र भी ऐसा रचती हैं ताकि दूसरे पर्सन को जो है वो पता भी ना चल पाए और इसका षड्यंत्र जो है वो कामयाब भी हो जाए। जैसे कि विवियन डिसेना को ये डे वन से नापसंद करती हैं और इसकी जो सबसे बड़ी वजह है विवियन डिसेना का फाइनलिस्ट बनना, और ये मीठी छुरी बनकर विवियन डिसेना के बारे में इधर उधर उधर इधर जो है चुगलियां करती हैं और विवियन डिसेना को लेकर ये गलत नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रही हैं कि विवियन डिसेना जो है तमीज तमीज उनमें नहीं है, उनके माँ बाप ने उनको तमीज नहीं सिखाया है और विवियन डिसेना को ये शो से आउट करना चाहती हैं और इसीलिए विवियन डिसेना के सामने जाकर उन्हें उकसाने का काम कर रही है। और इनको अच्छी तरह से पता है कि विवियन डिसेना जो है किसी बात से अगर ट्रिगर होते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ।
उनके सामने आकर उनसे बदतमीजी से बातें करने से यहाँ पर वो ट्रिगर होते हैं और ये वो ही करती हैं और ये वो कर कर पूरी तरह से विवियन डिसेना के गुस्से को जो है बढ़ाना चाहती हैं और विवियन डिसेना के गुस्से को वो बढ़ाकर विवियन डिसेना ताकि हाथ पैर जो है वो चला दे और वो शो से आउट हो जाए। ये अच्छी तरह से जानती है, बहुत ही शातिर है और बहुत ही लोमड़ी किस्म की औरत है। यहाँ पर ये सारी की सारी बातें बोलते हुए नजर आती हैं। तो यहाँ पर चाहत पांडे जो हैं, यहाँ ये बोलती हैं कि तुम सबसे बड़ी लोमड़ी हो, तुम्हारे दोस्त है ना विवियन डिसेना, तुमने तो शो में काम किया है ना सिर्फ तुम नाम के शो में, तो तुम तो अपने दोस्त की ही तारीफ करोगी और अपने दोस्त की ही यहाँ पर अच्छा ही बातें बताओगी, ये बात जो है वो बोलती हैं। और इसके बाद ईशा सिंह एक और बात जो है वो बोलती हैं, यहाँ पर लोगों को भड़काने का काम भी चाहत ही कर रही हैं, ये बात जो है वो कहती हैं। तो कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड इस सच्चाई को सुनने के लिए, कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात तो ज़रूर बताएं। दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही।